So welcome back to the another video. In this video we're going to discuss about the most important topic of class 12 physics that is Wheatstone bridge. So hello everyone, this is Gaurav. I hope you all are doing well. So ये हमारा क्लास ट्वेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है जो कि है Wheat Stone bridge. इसके जो न्यूमेरिकल्स हैं, इसकी जो थ्योरी है और उसका जो Derivation है ये, और साथ ही साथ जो उसकी एप्लीकेशंस आती है वो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। मीन्स एग्जामिनेशन में इस टॉपिक से हमेशा एग्जामिनेशन में क्वेश्चन हमेशा आता है। तो हम समझते हैं इसका मीन्स ये जो Wheat Stone bridge है मीन्स किस तरीके से इसकी वर्किंग होती है, कैसी कैसी इसकी कंस्ट्रक्शन होती है और उसका मीनिंग क्या होता है। तो जो उसकी वर्किंग है और जो उसकी कंस्ट्रक्शन है, उसकी जो थ्योरी पार्ट है वो तो सब आपको इस फोटो में मीन्स इंस्टाग्राम पे मैं फोटो डाल दूंगा, वहां से आप स्क्रीनशॉट या फिर उसको डाउनलोड कर सकते हैं, वहां से आपको सिंपली मिल जाएगी। यहाँ पर आप समझ लो कि इसकी वर्किंग और कंस्ट्रक्शन किस तरीके से होती है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि Wheat Stone bridge का मतलब क्या होता है। तो Wheat Stone bridge क्या है, ये सिंपल सा हमारा फोर रजिस्टर, एक गैल्वेनोमीटर और एक हमारी सेल होती है, उसका एक मतलब कॉम्बिनेशन कह सकते हैं या फिर एक अरेंजमेंट होता है जिसको हम कुछ इस तरीके से अरेंज करते हैं कि जो हमारे क्वाड्रिलेटरल फॉर्म बन जाता है और उसमें हमारे रजिस्टर्स लगे होते हैं, उनके जो डायगोनल्स होते हैं उनके बीच में हम क्या है एक गैल्वेनोमीटर और एक हम सेल लगा देते हैं। कुछ इस तरीके का हमारा ये अरेंजमेंट होता है। ये होता है हमारा Wheat Stone bridge. इसकी कुछ कंडीशंस होती हैं जिन पर ये वर्क करता है और हमारे इसकी बहुत सारी एप्लीकेशन आ जाती हैं जिसको हम मतलब रियल लाइफ में भी यूज़ करते हैं। मीन्स जो हमारे लैब्स होते हैं जिस जहाँ पर भी हम इलेक्ट्रिकल काम करते हैं वहाँ पर हम इसको यूज़ करते हैं। सबसे पहले आती है हमारी इसकी कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन मीन्स ये हमारा किस किस तरीके से बनता है और क्या क्या हमें इसमें कंपोनेंट चाहिए होते हैं। तो सबसे पहले इसमें हमें फोर रजिस्टर चाहिए होते हैं। मेन हमें एक हमारा एक सेल होती है वो, और दो हमें की चाहिए और एक हमें चाहिए मेनली हमारा गैल्वेनोमीटर। इनकी हेल्प से हम बनाते हैं अपना Wheat Stone bridge. हमारा ये बनता कुछ इस तरीके से, हमारे पास एक ए बी सी डी एक क्वाड्रिलेटरल होता है, उसकी जो फोर साइड्स होती है मींस इसकी जो फोर आर्म्स हैं, ये वाली A B B C C D और ए डी, ये हमारी जो इसकी आर्म्स होगी, इसके फोर साइड्स पर हम क्या लगाते हैं, हम हर एक रजिस्टर लगाते हैं, जैसे पी क्यू आर एस। हर आर्म पर मींस हर साइड पर हमने क्या है एक रजिस्टर लगा हुआ है। ये जो रजिस्टर्स होते हैं ये ऑलमोस्ट हमारे मतलब सेम वैल्यू के होते हैं, मींस हमारे बिल्कुल ये सेम वैल्यू के ही होते हैं। इसकी एक तरह से ये लिमिटेशन भी बोल सकते हैं, मींस हम जो ये पी क्यू आर एस जो रजिस्टर लगे हुए हैं इनको ज़्यादा डिफरेंस हम इसमें नहीं रख सकते, ऑलमोस्ट ही हमें सेम वैल्यू के ही लगाने होते हैं, तभी हमारा जो ये Wheat Stone bridge है ये वर्क करता है। तो हमारे रजिस्टर लग गए, जो हमारा ये क्वाड्रिलेटरल बना है ए बी सी डी, इसके हमारे दो डायगोनल होंगे। तो एक डायगोनल तो लगाते हैं हम अपना गैल्वेनोमीटर, उसके साथ हम एक की लगा देते हैं, और जो दूसरा डायगोनल है हमारा ये ए सी, कोई सा भी हम कोई से भी डायगोनल पे गैल्वेनोमीटर लगा सकते हैं और दूसरे डायगोनल पे हमें लगानी है अपनी सेल। सेल मतलब हमारी जो भी बैटरी, और बैटरी के साथ हम लगाएंगे उसके साथ भी एक की जो कि ऑन ऑफ करने में हमारी हेल्प करेगी। तो एक डायगोनल पे तो लगा दिया हमने अपना गैल्वेनोमीटर और दूसरे डायगोनल पे लगा दी हमने अपनी की। तो हम या ये इस तरीके से आ जाती है हमारी इसकी कंस्ट्रक्शन। बिल्कुल सिंपल से हमारी इसकी कंस्ट्रक्शन होती है। इसकी जो थ्योरी है वो आपको इंस्टाग्राम पे फोटो वहां से मिल जाएगी। थ्योरी तो आप सिंपली एक बार पढ़ोगे, पढ़ना क्या है इसमें, जैसे जैसे बोला है मीन्स जैसे जैसे दिख रहा है बिल्कुल इस तरीके से भी थ्योरी बना के लिखनी है। नेक्स्ट आती है इसकी वर्किंग। वर्किंग किस तरीके से होती है, तो वर्किंग में सबसे पहले जो हमारी यहाँ पर की के वन है, के वन मतलब जो भी हमने सेल के साइड में की लगाई हुई है उसको हमने नाम दिया हुआ है के वन।
तो उसकी के वन को हमें ऑन करना है, मीन्स इसको हम सर्किट जो है कंप्लीट करना है। तो जैसे हम इसको ऑन करेंगे, इसमें पूरे में क्या है, हमारा जो करंट है वो फ्लो करना स्टार्ट हो जाएगा। तो करंट जो जब फ्लो करेगा तो वहां पर जो हमारा गैल्वेनोमीटर है वो क्या है, जो डिफ्लेक्शन दिखाना स्टार्ट कर देगा, मीन्स वो बताएगा कि हाँ यहाँ पर करंट फ्लो हो रहा है। तो ये मतलब इस पूरे सर्किट में करंट फ्लो हो जाएगा। तो जो हमारा साइड में जो रजिस्टर बॉक्स रखा होता है, आपने लैब में भी देखा होगा, जब आपको लैब में ले जाएंगे इसका प्रैक्टिकल कराएंगे, तो वहां पर जो रजिस्टर बॉक्स होता है उस रजिस्टर बॉक्स में से हमारे रजिस्टर्स लगे होते हैं, वन ओम, टू ओम, फाइव ओम, इस तरीके से रजिस्टर्स लगे होते हैं। तो उन रजिस्टर्स को हमें निकालना मीन्स इस तरीके से उनको सेट करना है ताकि जो हमारा गैल्वेनोमीटर है जो डायगोनल पे लगा हुआ है ये क्या है, हमारा जीरो डिफ्लेक्शन शो करना स्टार्ट कर दे। हम, हमें कुछ इस तरीके से उनको सेट करना है, कभी हमें वन का निकालना होगा, कभी टू का, कभी फाइव का डाल के, कभी टू का, मीन्स कुछ इस तरीके से हमें अरेंजमेंट करनी है। तब तक अरेंजमेंट करनी है जब तक कि जो हमारा गैल्वेनोमीटर है इसकी जो नीडल है वो जीरो ना हो जाए, मीन्स वो जीरो डिफ्लेक्शन शो करना ना शुरू कर दे। तो जब ऐसी कंडीशन आ जाएगी जहां पर ये जो गैल्वेनोमीटर है ये जीरो डिफ्लेक्शन शो कर देगा, उसी कंडीशन को हम बोलेंगे जो हमारा Wheat Stone bridge है ये इक्विलिब्रियम स्टेट में आ गया। और उस स्टेट में आने के बाद हमारी कौन सी कंडीशन फुलफिल हो जाएगी, हमारी ये वाली कंडीशन फुलफिल हो जाएगी। इसमें क्या होगा, जो हमारे ये जो चारों रजिस्टर्स लगे हुए हैं P upon Q is equal to R upon S, means इन दोनों का जो डिवाइड करके मींस इन दोनों का ratio is equal to इन दोनों के रेशियो के इक्वल आ जाएगा। मींस इसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, अगर हमारे पास चार रजिस्टर लगे हुए हैं, इनमें हमें तीन की वैल्यू पता है, एक की वैल्यू नहीं पता, तो हम इस फॉर्मूले की हेल्प से सिंपली इसकी वैल्यू, मतलब जो लास्ट वाला है कोई सा भी फोर्थ वाला, उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। लेकिन वो हमारी तभी निकलेगी जब हमारा जो गैल्वेनोमीटर है वो जीरो डिफ्लेक्शन शो करेगा। वो हम कर सकते हैं अपना रजिस्टर बॉक्स जो है उसमें जो रजिस्टर है उनको सेट करके। तो ये आ जाती है हमारे Wheat Stone bridge, बिल्कुल सिंपल सा है हमारा इस तरीके का होता है। इसका हम यूज करते हैं हमारा जो पोटेंशियोमीटर होता है और जो हमारे मीटर ब्रिज, जो मीटर ब्रिज होता है उनमें हमारा इसका जो Wheat Stone bridge है उसका यूज होता है। बाकी क्लास ट्वेल्थ के लिए, न्यूमेरिकल्स के लिए, हमारी डेरिवेशंस के लिए, हमारे थ्योरी पार्ट के लिए इस टॉपिक में से एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन है वो पक्का आता है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये मतलब डेरिवेशन हम बोल सकते हैं या फिर हमारे टॉपिक एग्जाम क्लास ट्वेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो इसमें आगे हमारी कंस्ट्रक्शन और वर्किंग बिल्कुल सिंपल से ही हमारी दोनों तरीके की होती है। तो बिल्कुल अच्छे से इस टॉपिक को कर लेना। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.